आज हम जो सीरीज शुरू कर रहे हैं वो रॉन्डा बन की बुक दब मैजिक पे हैं रोज आपको मेरा वीडियो मिलेगा जहां पर मैं रोज आपके साथ एक चैप्टर पढ़ूँगी उसे थोड़ा सा एक्स्प्लेइन करने की कोशिश करूँगी और ये बुक पूरी तरह से उन्होंने ग्रैटिट्यूट पे लिखी है इस पूरी बुक में रॉन्डा बन ने अपने कही सारे एक्स्पीरियन्स को शेर किया है और जब तक मैं इस बुक से वाकिफ नहीं थी मैं भी शुकराना करती थी लेकिन कहीं न कहीं complaining mode में आजाती थी को सब कुछ होने के बावजूत मैं ध्यान ही नहीं दे पाती थी कि मेरे पास क्या है और क्या नहीं है और अगर नहीं है तो उसका अच्छा बाट किया है लेकिन जब से मैंने इस बुक को पढ़ना शुरू किया इस बुक में दिये हुए एक एक लेसन को अपने जिंदगी में उतारा तब से चाहे जैसे भी सिच्वेशन हो मैं शुकराने के लिए एक अच्छी चीज तो ढूंडी लेती हूँ और मेरे काम किस तरह से होते हैं मैं आपको बता नहीं सकती और मैं खुद भी अपने experience शेर करूंगी लेकिन आज chapter 1 हम शुरू कर रहे हैं उससे पहले आपको खुद से कुछ commitment करने होंगी तो वो commitment क्या है पहले हम उसके बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहला commitment आप ये 28 दिन कर जो भी videos मैं post करूंगी उसे आपको regular देखने हैं एक भी दिन miss नहीं करेंगे और अगर एक दिन भी miss हुआ तो आप day 1 से बापर शुरू करेंगे अगर आप committed हैं comment box में comment जरूर लिखना committed जिससे मुझे पता चले कि आपने मेरे video को देखा है और self commitment दिया है दूसरा इसमें जो जो exercise ronda burn ने हमें बताई है आपको वो exercise दिल से करनी है और उस exercise के result आपको देखने है तीसरा सबसे important काम जो आपको करना है जैसे हम doctor के पास जाते हैं doctor दवाई लिख कर देते हैं हम दवाई पी लेते हैं लेकिन हम यह नहीं सोचते हैं वो दवाई पेत में चाकर कैसे असर करेगी मेरा बुखार उतरेगा या नहीं उतरेगा मेरे बदन का दर्द खतम होगा या नहीं खतम होगा हमारा हेक यकीन होता है कि हमने doctor को दिखाया और doctor ने जो भी हमें दवाई दी उससे हमें फाइदा हो जाएगा सेम उसी तरह रॉन्डा बन ने जो भी हमें exercise बताई है वो बिना किसी if या but के हमें वो exercise करनी है हमें ये नहीं सोचना है कि इतने दिनों से मैं exercise कर रही हूँ लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ रहा पता नहीं ये बुक मुझे काम आएगी भी या नहीं आएगी या रॉन्डा बन की कितनी बाते सच होगी लेकिन माई डियर फ्रेंड्स अभी तक रॉन्डा बन ने लाखो लोगों की जिन्दगी में एक positive impact दिया है इस बुक के द्रू मेरा ये यकीन है कि इंशाल्ला आपकी जिन्दगी में भी अगर आप इनकी बताई हुई सब ही techniques करते हैं पूरा homework complete करते हैं तो आपकी जिन्दगी में भी वो change, वो impact जरूर दिखेगा तो ये कुछ छोटी छोटी बाते हैं जिनका आपको खयाल करना है और इस 28 दिन की मेरे साथ की जरनी में आपको मेरे साथ बने रहना है हर बार जबी भी आप एक वीडियो मेरा देखेंगे सेम डे आपको वो exercise complete करनी है और मेरी होसला अवजाई के लिए मुझे comment करके जरूर बताना है कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और आप जिस किसी की जिंदगी में gratitude के जरिये खुशियां लाना चाहते हैं उन तक मेरे इस वीडियो को share करना है मेरी छोटी सी कोशिश है कि मैं रॉंडा बन का message आप लोगों तक पहुँचा पाऊं लेकिन आपकी भी कोशिश रहनी चाहिए कि आप इनके message को पूरी दुनिया में फैलाएं So thank you so much आप मेरे इस जर्नी का हिस्सा बने और हम आज पहला chapter शुरू करना है दिल से मैं रॉंडा बन को thank you कहना चाहती हूं जिनोंने इतनी खुबसूरत बुक लिखी gratitude पे और जिनकी वजह से आज मेरी जिंदगी में बहुत जादा positive impact है तो हम शुरू करते हैं आज का पहला chapter रॉंडा बन का पहला chapter है और उन्होंने जो लिखा है मैं पढ़ूंगी भी चोटा चोटा जो explanation है वो भी करूंगी बहुत ही simple language में समझाने की कोशिश करूंगी और आप इस वीडियो को end तक सुनेंगे और ये exercise करेंगे तो पहला दि याने पहला chapter अपनी नियामते गिने जब मैंने अपनी नियामते गिनना शुरू की तो मेरी पूरी जिन्दगी बदल गई वीली नेलसन जन्र 1933 गायक गीत का इन्होंने एक बहुत ही खुबसूरत अपना एक कोट इस बुक में दिया है कि जब मैंने अपनी नियामते गिनना शुरू की तो मेरी पूरी जिन्दगी बदल गई और अब हम आगे देखेंगे आपने लोगों को कहते सुना होगा कि अपनी नियामते गिनो जब आप कृतग्य होने के लिए चीजें खोचते हैं तो दरसल आप बिल्कुल यही कर रहे होते हैं लेकिन हो सकता है आपको यह एहसास ना हो कि अपनी नियामते गिनना एक बहुत ही शक्तिशाली अभ्यास है जिससे आपका पूरा जीवन जादूई ढंग से बदल सकता है जब आप अपने पास मौजूद चीजों के लिए कृतग्य होते हैं तो चाहे वो कितनी भी छोटी क्यों ना हो आप उन्हें तुरंत बढ़ता हुआ देखेंगे यदि आप उस धन के लिए कृतग्य है जो आपके पास है चाहे वो कितना भी कम चोना हो तो आप देखेंगे कि आपका धन जादूई रंग से बढ़ रहा है आपके पास अभी कितने ही पैसे है चाहे वो कम है चाहे वो जादा है लेकिन बिना सोचे आपके पास जो पैसा है उसके लिए आपको शुकराने की फीलिंग लागी है कृतग्य होना पड़ेगा यदि आप किसी संबंद के लिए कृतग्य है बले ही वो आदर्श ना हो तो आप उसे चमतकरिक अंदाज में बहतर होते दिखेंगे यदि आप अपनी वर्तमान नौकरी के लिए कृतग्य हैं बले ही वो आपके सपनों की नौकरी ना हो तो परस्थित्या इस तरह बदलने लगेंगी कि आपको नौकरी में अधिक आनन्दाएगा और सभी तरह की प्रगति के अवसर अचानक प्रगट होंगे हमारे पास जो भी रिष्टा है हमारे पास जो भी जौब है हमें उसके लिए भी गृतग्य होना है और आप देखेंगे कि किस तरह से आपकी रिष्टे आपके पैसे और आपकी जौब में आपको magically change दिखेगा इसका दूसरा पहलो यह है कि जब हम अपने नियामते नहीं गिनते हैं तो हम अंजाने में ही नकारत्मक चीजों को गिनने के जाल में पस जाते हैं जब हम उन चीजों के बारे में बात करते हैं जो हमारे पास नहीं है तो हम निश्चित रूप से नकारत्मक चीजों को गिन रहे होते हैं जब हम दूसरों की आलोजना करते हैं या उनमें दोश ढूंते हैं तब हम नकारत्मक चीजों को गिन रहे होते हैं तब ये भी होता है जब हम ट्राफिक लाइन में इंतजार करने, देर होने, सरकार परियाप्त पैसा ना होने या मौसन की शिकायत करते हैं जब हम नकारत्मक चीजों को गिनते हैं तो वो बड़ भी जाती है लेकिन उससे भी बड़ी बात ये हैं कि हमारी गिनी हुई नकारत्मक चीज उन नियामतों को रद कर देती हैं जो हमारे और आ रही होती है मैंने नियामत गिनने और नकारत्मक चीजे गिनने दोनों को आजमा कर देखा है और मैं आपको आश्वस्त कर सकती हूँ कि अपनी नियामते गिनाही जीवन में समरुद्धी पाने का एक मातर तरीका है यहां रॉन्डा बन बहुत ही खुबसूरती से समझाते हैं कि हम अपनी जिन्दगी में बहुत ज़ादा कंप्लेंड करते हैं चाहे वो ट्राफिक में फस जाते हैं हम तब करते हैं या कोई लंबी कतार में खड़ें तब करते हैं या हमारी जिन्दगी में कुछ भी कम जादा हो जाता है तब भी हम कंप्लेंड की मोड में आते हैं लेकिन उस complaint से सबसे बड़ी जो हमारी नुकसान होती है वो ये कि हमारे पास जो होता है वो भी कम हो जाता है और लेखी का ने खुद ही आजमाया है, खुद देखा है कि complaint करके क्या मिलता है और शुकराना करके क्या मिलता है हम आगे पढ़ते हैं, अपनी मुश्किले गिनकर नियामते खो देने से बहतर ये है कि अपनी नियामते गिनते समय गिनती भूल जाएं, कितनी खुबसूरत बात है जो कई है कितनी खुबसूरत बात है, अपनी मुश्किले गिनकर नियामते खो देने से बहतर ये है कि अपनी नियामते गिनते समय गिनती भूल जाएं, आप देखना जब आप अपनी नियामते गिनना शुरू करेंगे तो आपको ये यकीन होगा कि हमारे पास कितनी नियामत हैं जैसे के हमारी दो आखें हमारे कान हमारा मूँ जिससे हम बात कर रहे हैं हमारी आवाज हमारा दिल की धड़कन हमारा पूरा बॉड़ी हमारे पास जो खाने को है हमारे पास जो पानी है हमारे पास रहने को घर है कितने लोग दुनिया में ऐसे है जिनके पास ये सारी चीज़े है कई लोग तो ऐसे भी हैं जिनके पास हाथ पैर नहीं जिनके पास आखे नहीं, जिनकी आवाजे नहीं जिनके पास रहने को घर नहीं है पानी के लिए उन्हें इतनी दूर दूर तक जाकर पानी लेना पड़ता है आप जब ये नियामते गिनना गिनते बैठेंगे तब आपको एसास होगा कि हमारे पास कितनी सारी चीज़े हैं और क्योंना हम नियामते गिनते गिनते अपनी गिनती बोल जाए सुबा सबसे पहले या दिन में जितनी जल्दी हो सके अपनी नियामते गिने आप अपनी सूची हाथ से लिख सकते हैं उसे कंप्यूटर पर टाइप कर सकते हैं या किसी खास तरह की पुस्तिका या जर्नल का इस्तिमाल कर सकते हैं ताकि कृतग्य होने के सारे कारण एक ही जगा आ जाए। बहुत ही अच्छे से उन्होंने हमें समझा दिया है कि सुभा उठते ही हमारा सबसे पहला काम होना चाहिए हमारी नियामते गिनना और वो आप कंप्यूटर पे भी गिन सकते हैं या एक बुक लेकर भी आप अपनी न 28 दिन की नियामते जो लिखेंगे वो एक दिन आप पढ़ भी पाएंगे। जब आइंस्टाइन ने धन्यवाद दिया था तो उन्होंने ये सोचा था कि वे क्यों कृतग्य हैं जब आप किसी खास यक्ती स्थीती के लिए क्यों कृतग्य हैं इस बारे में सोचेंगे तो आ अधिक गहराई से महसूस करेंगे याद रखे कृतग्यता का जादू आपकी भावना की प्रबलता के अनुरूप होता है इसलिए अपनी सूची की हर चीज के सामने कारण अवश्य लिखे कि आप उसके लिए क्यों कृतग्य हैं यहां पर रॉन्डा बन हमें यह बता रही है क किस तरह से हमें अपनी नियामते लिखनी है और एक एक नियामत के पीछे हमें रीजन देना है कि हम क्यों उसके लिए कृतग्या है आगे देखते हैं ध्यान से सुनना लिख भी लेना जिससे आपके लिए आसानी हो सुची लिखने के कुछ विचार यहां दिये जा गए हैं मैं सचमुच खुश नसीब हूं कि मेरे पास क्या है क्यों की क्यों मैं क्या के लिए खुश और गुतग्या हूं क्यों की क्यों मैं क्या के लिए सचमुच गुतग्या हूं क्यों की क्यों तहे दिल से मैं आपको क्य के लिये धन्यवात देता हूँ, क्यूंकि क्यों, इसका ये मतलब है कि अगर मैं आज एक नियामत लिखती हूं, कि क्योंकि मेरे पास मेरा घर है, अल्ला तेरा शुकर है क्योंकि तुने मुझे तन्रुस्ती के साथ रखा है, अल्ला तेरा शुकर है कि मेRे पास मेरी फामिली है क्योंकि मेरे पास मेरे दोनो बच्चे है और हम खुशी से अपने जिन्दगी जी रहे हैं हर नियामत के लिए आपको रीजन देने है आप जो भी नियामत लिगते हैं आप उसके ली रीजन देना अगर आपको वापस इस चीज़ को देखना है तो थोड़ा सा पीछे जाकर आप इसे रुख रुख कर भी सुन सकते हैं और इन सारी चीज़ों की एक अच्छी सी सुची बना सकते हैं अपनी दस नियामतों की सुची बनाने के बाद हर नियामत को पड़े या तो मन ही मन या फिर जोर से जब आप हर नियामत के अंत में पहुँचें तो जायदूई शब्द धनियवाद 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 को तीन बार दोर आएं और उस नियामत की गुरतग्यता को अधिक से अधिक महसूस करें यहां पर जबी भी हम अपनी नियामते गिनेंगे तो हमें नीचे लिखना है थैंक यू थैंक यू थैंक यू धनियवाद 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 आगे रॉंडा बन कुछ एक्जामपल दे रहे हैं जिससे हमें अपनी नियामते गिनने में आसानी होग अधिक कुरुतग्यता महसूस करने के लिए आप सुरुष्टी, इश्वर, परमात्मा, अच्छाई, जीवन, आपके उच्च स्वरू या जो भी अउधारणा आपको अकरशित करती हो उसके प्रती कुरुतग्य हो सकते हैं जब आप किसी चीज या व्यक्ति की और कुरुतग्यता को निर्देशित करते हैं तो आप इसे और अधिक महसूस करते हैं इस तरह आपकी कुरुतग्यता की शक्ति बढ़ जाएगी तथा यह और अधिक जादू करेगी इसी वज़ा से प्राचीन संस्कुरुतियों ने सूरिय जैसे प्रतिकों को चुना ताकि कुरुतग्यता उनकी दिशा में भेजी जा सकें वे सारी अच्छाई के सर्वव्यापी स्त्रोत का प्रतिनिधित्व करने के लिए बहुतिक प्रतिक का इस्तिमाल कर रहे थे और इसी प्रतिक पर ध्यान के अंदरित करने से अधिक कुरुतग्यता महसूस कर रहे थे यहाँ पर बहुत सारी चीजें हमेंने समझी किस तरह से हम अपनी नियामते गिन कर कुरुतग्य हो सकते हैं फ्रेंड्स मैं पूरे चैप्टर्स नहीं पढ़ूँगी इसलिए कि मैं चाहती हूँ कि आप ये बुक को खरीदें और इस बुक को अच्छे से पूरी तरह पढ़ें मेरी कुशिश यही है कि मैं आप तक इस बुक के मैसेज को पहुँचा पाऊं क्योंकि बहुत ही डीटेल में रॉंडा बनने इसे लिखा है मेरी आप सभी से एक हमबल रिक्वेस्ट है कि आप सभी जादू हिंदी में है, इंगलिश में है और ये बुक हर लेंग्वेज में है इसलिए हर चैप्टर को मैं थोड़ा थोड़ा पढ़कर में जो मैसेज हो आप तक पहुचाऊंगी बट अगर डीटेल पढ़नी है, तो आप ये बुक खरीदें और इसकी डीटेल को पढ़ें तो इस चैप्टर को हम यहां खतम करते हैं इस चैप्टर में रॉंडबन ने हमें अपनी नियामते गिन्ना सिखाया है बहुत सरे एक्जामपल्स भी उन्होंने दिये हैं कि हम किस किस चीजों के लिए शुकर गुजार हो सकते हैं आज से ही आपको अपनी नियामते गिन्ना शुरू करना है 28 दिन का ये अभ्यास आपकी जिंदगी में magical change लेकर आने वाला है और मुझे पूरा यकीन है कि मेरे इस वीडियो के बाद आप जल से जल्द बुक खरी देंगे और पूरे चैप्टर को पढ़ेंगे और इसकी चोट इसी जो exercise बताई हैं वो आप करेंगे Thank you so much मेरे साथ बने रही है 28 दिन के इस सफर में हम डीटेल में समझेंगे किस तरह हम deep gratitude अपने अंदर अपने जिंदगी में लाकर खुशिया लेकर आ सकते हैं Thank you, stay connected Thank you so much, आप खुश रहें, तंदुरुस्त रहें यही दुआओं के साथ मिलते हैं दूसरे वीडियो में दूसरा देन याने second chapter में Thank you